हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सूजी और आलू का बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता, जिसे आप एक बार देख भी लेंगे ना तो बनाने को दौड़ पड़ेंगे। मतलब इतना टेस्टी ये देखने में लगता है, उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी ये खाने में होता है। तो करना कुछ खास नहीं है, मैंने एक कप सूजी ली है, उसी कप का आधा कप मैंने दही लिया है और आधा कप उसका पानी लिया है। इसे कर देंगे हम अच्छे से मिक्स। और आपको पता है इस रेसिपी की खासियत क्या है, ये बिल्कुल मिनटों में बनकर तैयार हो जाती है, बिल्कुल पाँच मिनट में। जब भी भूख लगी हो तभी इसको ट्राई करना। तो मैंने अच्छे से मिक्स करके इसे साइड में रख दिया है। तब तक हम एक आलू लेंगे, कच्चा आलू मैंने लिया है और मोटे वाले ग्रेटर से इसे ग्रेट करेंगे। ये देखो, मोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट करने से ना थोड़े लच्छे से बन जाते हैं, तो बहुत टेस्टी लगेंगे नाश्ते में। ये देखिए मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया और ये देखो जल्दी ही आलू ना ब्राउन कलर का होने लग जाता है क्योंकि इसमें ना स्टार्च होता है। तो क्या करेंगे, इसका सारा का सारा स्टार्च हम बाहर निकाल देंगे पानी डाल के। तो मैंने आधा गिलास इसमें पानी डाला और अच्छे से ना दो बार इसे वॉश कर दिया ताकि ये बिल्कुल ना वाइट वाइट लगे और सारा स्टार्च इसका बाहर निकल जाए। अब मैंने एक तड़का पैन लिया है, उसमें ना कोकोनट ऑयल डाल दिया, आप कोई भी ऑयल डाल सकते हैं, घी भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी हींग डाली है, राई डाली है, करी लीव्स डाले हैं। इनके अच्छे से चटक जाने के बाद जो हमने बैटर रेडी किया था सूजी का, उसमें हम डाल देंगे। ये देखिए आप घी में भी लगा सकते हैं तड़का। अब ज़्यादा मसाले इसके अंदर हम नहीं डालेंगे, सिर्फ हल्दी, काली मिर्च पाउडर और नमक डालेंगे। और साथ ही मैंने जो ग्रेट किए थे ना आलू, वो डाल देंगे और इन्हें भी कर देंगे अच्छे से मिक्स। यकीन मानिएगा जब भी छोटी मोटी भूख लगी हो ना तो ये नाश्ता आप बनाकर देखिएगा, बहुत टेस्टी लगता है और साथ ही बहुत ही हेल्दी है। छोटे बच्चों को भी आप खिला सकते हैं, अगर वो कुछ नहीं खा रहे हैं तो उनके लिए भी बहुत हेल्दी है, साथ ही उनको बहुत टेस्ट भी आएगा। अब मैंने एक तवा ले लिया है, उसे थोड़ा सा घी लगा के ऐसे ग्रीस कर लिया है। बिल्कुल जीरो ऑयल में भी आप बना सकते हैं, अगर नॉन स्टिकी तवा आपके पास है तो ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। और ऐसे छोटे-छोटे मतलब एक चम्मच ली, भरी और ऐसे फैला दिया। आप चाहो तो पूरा कंप्लीट एक चीला टाइप भी बना सकते हैं, बट मैं छोटे-छोटे बना रही हूँ क्योंकि कई रेसिपी ऐसी होती है ना कि देखने में भी अच्छी होनी चाहिए, तो ये छोटे-छोटे ही ज़्यादा अच्छे लगेंगे खाने में। तो मैंने क्या किया, दो, दो से तीन मिनट ढककर अच्छे से पका लिया और अब इसे थोड़ा सा प्रेस करते हुए पकाएंगे। ये देखिए अच्छे से प्रेस करते हुए दूसरी साइड से भी अच्छे से इसे कुक कर लेंगे। और ये देखिए हमारा छोटा सा आलू और सूजी का चीला बनकर हो चुका है रेडी। दोनों साइड से अच्छे से ये पक चुका है, आलू भी अच्छे से कुक हो चुके हैं। सब के सबको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। ऐसे ही ये देखिए थोड़ा सा मैंने घी से इसे ग्रीस किया और सेम इसी प्रोसीजर से आ, हम सारे एक एक चम्मच भरेंगे और इस पे हम छोटे छोटे चीले हम फैला देंगे और ढककर दो से तीन मिनट पकाएंगे। और ये देखिए मैंने सारे के सारे आलू सूजी के चीले बनाकर कर दिए हैं रेडी। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है, आप एक बार तो ज़रूर ही ट्राई कीजिएगा। आलू और सूजी तो सबके ही घर में होती है, तो एक बार बनाना ज़रूर और कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर बताना कि आपको ये चीला कैसा लगा और रेसिपीज़ पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much for watching.